नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस video रिपोर्ट में। और आज इस video में हम बात करेंगे 2020 से 23 सेशन के परीक्षा के कार्यक्रम को लेकर के, साथ ही साथ बात करेंगे 2019 से 22 सेशन के रिजल्ट को लेकर के। कल देर शाम तक मैं यूनिवर्सिटी में ही था, लेकिन जो 2020 से 23 सेशन का परीक्षा कार्यक्रम को लेकर के ये बात था कि इस हफ्ते में जारी कर दिया जाएगा। April का आखिरी हफ्ता चल रहा है और कल जो है आपको आखिरी दिन रहेगा April का, तो इसमें जो है रूटीन जारी कर दिया जाएगा। और पार्ट थ्री के रिजल्ट को लेकर के भी जो चर्चाएं चली थी कि अगले हफ्ते जो रिजल्ट आ जाएंगी, लेकिन सबसे पहले तो अगर बात करें 2020 से 23 सेशन के परीक्षा रूटीन को लेकर के, तो वो शायद से अभी एक से दो दिनों के बीच जारी की भी जा सकती है या फिर नहीं भी की जाएगी। कारण ये है कि आज से लेकर के एक मई तक जो है आपको यूनिवर्सिटी पूर्ण रूप से बंद रहेगी। साथ ही साथ यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आने वाले जितने भी कॉलेजेस हैं वो सभी जो है बंद रहेंगे और इस बीच जो है कोई भी कार्य जो है नहीं होगी। एक मई को आप लोग को मालूम है मजदूर दिवस है, तो पूर्ण रूप से कॉपी चेकिंग वगैरह जो पार्ट थ्री की चल रही है वो सभी जो है बंद रहेगी। और आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ जो आपका परीक्षा कार्यक्रम है वो फिफ्टी फिफ्टी चांसेज हैं कि कल जो है जारी किए जा सकेंगे। हालांकि कल रविवार है तो इस बीच जो है जारी ना भी किया जाए तो आपको एक मई के बाद ही अब आपको आपका परीक्षा कार्यक्रम देखने को मिलेगा। आपका जो परीक्षा है वो आ, मई के जो दूसरे हफ्ते में शुरू हो जाएगी, ये मैं आपको कंफर्म बता सकता हूँ, क्योंकि यूनिवर्सिटी पूरी तैयारी में है कि आपका जो परीक्षा कार्यक्रम है वो जल्द से जल्द जारी कर दिया जाए। हो सकता है एक बार परीक्षा कार्यक्रम जारी करके कैंसिल भी कर दिया जाए, तो ये सारी संभावनाएं जो है बन रही हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो कि आपको पहले पता चला था, आठ ऐसे कॉलेज हैं जिनके साथ जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ा था पार्ट वन में। सेम वही उन सभी स्टूडेंट का परीक्षा को लेकर के कुछ जो है चर्चाएँ चल रही है, क्योंकि हाईकोर्ट का आदेश जो था वो पार्ट वन के एग्जामिनेशन के लिए था। अब इनका जो है पार्ट टू का एग्जामिनेशन कराना है नहीं कराना है, इसके ऊपर जो है अभी जांच पड़ताल किया जा रहा है। अब आगे देखिए इन लोग का भी परीक्षा जो है पार्ट टू वालों के साथ ही लेना है, यूनिवर्सिटी ने ये डिसाइड करा है। तो आप लोग जो रेगुलर वाले वो सभी अपनी पढ़ाइयाँ करते रहिए, आपका परीक्षा कार्यक्रम जो मई के पहले हफ्ते में देखने को मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो फिर यूनिवर्सिटी और कितना देर करेगी किसी को नहीं पता। हालांकि कल जो है यूनिवर्सिटी में यही सुगबुगाहट चल रही थी कि पार्ट टू का परीक्षा कार्यक्रम अभी जल्दी जो है जारी कर दिया जाएगा, लेकिन कब तक जारी किया जाएगा ये डेट्स नहीं बताए गए हैं, तो इसके ऊपर अभी कुछ फिलहाल बोल नहीं सकते हैं। अब अगर बात करें कि आपके एग्जामिनेशन प्रिपरेशन की, तो आप अपना प्रिपरेशन करते रहिए, अपने सब्जेक्ट का Question Bank परचेस करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, हमारे ऑफिशियल वेबसाइट से जाके अपना Question Bank अपने सब्जेक्ट का परचेस कर सकते हैं। बीए का Question Bank जो है पूरी तरीके से हिंदी में ही मिलेगा और बाकी सारे जो बीकॉम और बीएससी के वो इंग्लिश और हिंदी में बीकॉम के मिल जाएंगे, इंग्लिश हिंदी में, लेकिन बीएससी वाले जो है क्वेश्चंस वो पूरे के पूरे इंग्लिश में ही मिलेंगे। अब चलिए आखिर में हम बात करते हैं पार्ट थ्री result को लेकर के। पार्ट थ्री की परीक्षाएं हो चुकी है, कॉपी की जांच अंतिम रूप में आ चुकी है, जैसा कि आप लोगों ने रिपोर्ट देखा था पूर्व में, उसमें यही बताया गया कि आखिरी चरण में जो है कॉपी की जांच चल रही है। आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ अभी भी बहुत सारी कॉपियाँ चेक होनी बाकी है। तो मई के पहले हफ्ते में रिजल्ट आने का चांस फिफ्टी फिफ्टी लेकर के चलिए, क्योंकि मई के पहले हफ्ते तक में पूर्ण रूप से पूरी कॉपी जो चेक नहीं हो पाएगी और कुछ ना कुछ कॉपी जो बच रही है।
इसके वजह से आपको थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा। आपका जो रिजल्ट है वो मई के दूसरे हफ्ते में खिसक करके जा सकता है। मे बी दस या तेरह तारीख तक, मतलब तेरह मई तक जो आपको आपका रिजल्ट पार्ट थ्री का देखने को मिले। रही बात जिन्होंने बोला कि हमने जीएस में जो कम पेजेस लिखा है मार्क्स कम आएंगे क्या, तो आप लोग को घबराने की ज़रूरत नहीं है। जीएस में जो है एवरेज मार्किंग करके पास भी कर दिया जाता है, तो ऐसा भी आपको देखने को मिल सकता है। तो आप लोग घबराइए बिल्कुल नहीं, आपका रिजल्ट है, रिजल्ट आएगा ही। और आपको मैंने पहले ही बोला है सी यू ई टी पी जी का एंट्रेंस फॉर्म भर लीजिए। अगर आप एम बी ए करने का सोच रहे हैं, बी एड करने का सोच रहे हैं, तो आप जो है फॉर्म भर लीजिए। उसके लिए जो है आपको कुछ रजिस्ट्रेशन चार्जेस है जो फॉर्म के हैं, आप फॉर्म भरेंगे, उसमें अपीयरिंग का जो है आप सेक्शन जो चूज़ करेंगे। अगर आपको फॉर्म भरने का तरीका नहीं मालूम है तो आप बता दीजिए, मैं एक वीडियो छोटी सी बना करके डाल दूंगा जिसे देख करके आप लोग ईजिली फॉर्म भर पाएंगे। ठीक है, आपको परेशान होना बिल्कुल नहीं है। आपका रिजल्ट अभी नहीं आया हमें पता है, लेकिन आपकी इतनी भी तैयारी नहीं हो कि आप बैंक के एग्जामिनेशन वगैरह जो है एकदम तुरंत के तुरंत निकाल लें। ठीक है, लेकिन अपीयरिंग के तौर पे आप फॉर्म्स जो है डाल सकते हैं, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो आप अगर पीजी आगे करना चाहते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से, बीएचयू से, तो आपको जो है सीयूईटी पीजी का जो एंट्रेंस फॉर्म डालना ही चाहिए। अब आप ये सोचेंगे कि आप प्रिपरेशन कहाँ से करेंगे, तो यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे क्लासेस पड़े, मैं उसमें से फ़िल्टर करके एक दो क्लासेस अपने टेलीग्राम ग्रुप में जो शेयर करूँगा, एक दो चैनल में आपको डिस्कशन ग्रुप में बता दूंगा, तो आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं सीयूईटी का जो फॉर्म वगैरह भर कर तैयारी करना, तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस यही रिपोर्ट है। आपकी जो रिजल्ट है वो मई के दूसरे हफ्ते में आ सकती है, आप लोग जो है तैयार रहिए। और इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने ग्रुप्स के बीच में, और साथ ही साथ कमेंट करिए नीचे कमेंट बॉक्स में। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।